हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। यस, उनके दिमाग में आपको लेकर बेसिकली क्या थॉट्स हैं एंड क्या चल रहा है। Reading friends timeless, general and collective है। Without much further ado let's get started. जब मैं डेक को शफल करूं फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करना, पॉजिटिव एनर्जीज को एक्सचेंज करना। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के प्यारे प्यारे पार्टनर्स उनको लेकर क्या सोच रहे हैं। फर्स्ट कार्ड है द एम्परर। आपके पर्सन को लगता है फ्रेंड्स कि आप में से कुछ लोग ना थोड़े से ज़िद्दी हैं। <laughs> और आप बोलेंगे कि मैम हमारे पर्सन ज़िद्दी हैं, बट मैं क्या बताऊं फ्रेंड्स, ये कार्ड्स ही ऐसे हैं कि मुझे लग रहा है कि आपके पर्सन को लगता है कि आप में से कुछ लोग काफ़ी ज़िद्दी हैं। पहला ही मैसेज यही आया है। तो फ्रेंड्स आपके पर्सन का मानना है कि आप थोड़े नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा ज़िद्दी हैं, लेकिन साथ ही में आप लोग अथॉरिटेटिव भी हैं। एक ऐसी पर्सनालिटी है जो टीम वर्क का बॉस, जो पूरी टीम का बॉस बनने की एलिजिबिलिटी रखती है। या तो आप में से मैक्सिमम लोग खुद का बिजनेस चला रहे होंगे, या आप में से मैक्सिमम लोग चाहे वो फीमेल हों काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट और वेल सेटल्ड होंगे, गवर्नमेंट जॉब में होंगे, या फिर कोई बहुत ही अच्छी नेम फेम वाला कोई वर्क कर रहे होंगे जहाँ पे मैक्सिमम लोग आपको जानते होंगे, पहचानते होंगे, आपकी रिस्पेक्ट होगी एंड आपकी आपके आसपास काफ़ी वैल्यू होगी। मीन्स आप अगर किसी को कोई एडवाइस देते हैं या किसी से कोई बात करते हैं तो सामने वाले लोग ना बहुत ध्यान से सुनते हैं एंड आपको काफ़ी इम्पोर्टेंस देते हैं। यस, आपके पर्सन को 110% लगता है कि आप ज़िद्दी तो हैं बट आप काफ़ी अथॉरिटेटिव भी हैं, आप काफ़ी वेल सेटल्ड भी हैं।
आप में से कुछ लोगों के लिए ऐसा भी मैसेज आ रहा है कि आपके पर्सन को लगता है कि आपके फादर बहुत रूड और डोमिनेंट हैं। अब आप लोग बोलेंगे कि मैम सब कुछ अजीब अजीब ही आ रहा है, बट येस यहाँ पर कार्ड्स ऐसे ही हैं कि हो सकता है आपके पर्सन को लगता हो कि आपके फादर बहुत डोमिनेंट और रूड हैं और वो इस रिश्ते के लिए परमिशन नहीं देंगे। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। या फिर हो सकता है कुछ केस में उन्हीं के फादर हों जिनके बारे में उन्हें ऑलरेडी पता हो कि वो बहुत ज़िद्दी हैं, अड़ियल हैं, रूड हैं, डोमिनेंट हैं और वो इस कनेक्शन के लिए परमिशन नहीं देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे स्ट्रांगली ये भी लग रहा है मुझे कि आपके पर्सन का मानना है कि उनका आपकी तरफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन है। यस, आप में से कुछ लोग ना सेम जेंडर रिलेशनशिप में भी हो सकते हैं एंड आपके पर्सन, you know, आप किसी भी रिलेशनशिप में हो लेकिन आपके पर्सन आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड होते हैं। जब वो आपको देखते हैं तो उनका मन करता है कि जल्द से जल्द आप दोनों फिज़िकल हों, आप दोनों में इंटीमेसी हो, आप दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब आ जाएं। आपके पर्सन का मानना है कि अगर उन्हें आप मिल गए तो जैसे उन्हें सब कुछ मिल गया, वैसी वाली वाइब्रेशंस उनके मन में हैं। कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में आके आपके पर्सन ने थिंग्स को बैलेंस करना सीखा है, डिवाइन को एक्सेप्ट करना सीखा है, आपकी नॉलेज, आपकी विजडम की वो हमेशा तारीफ़ करते हैं। एंड आपके पर्सन को ये भी लगता है कि अगर सब चीज़ें फटाफट से ठीक करके उन्होंने इस रिश्ते के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया तो ऐसा ना हो कि आप, आप उनके ओवर किसी और को चूज़ कर लें, क्योंकि आपके पर्सन को बाय हार्ट लगने लगा है कि जितने इंडिपेंडेंट हो आप, जितने वाइज हो आप, जितनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, तरक्की कर रहे हो, ग्रोथ की तरफ आगे जा रहे हो, आपको तो कोई भी मिल जाएगा या कोई भी मिल जाएगी एंड then रह जाएंगे ये पर्सन। एंड इन्हें लगता है कि अगर आप इनकी लाइफ से चल गए तो इनको समझने वाला या समझने वाली आपके लेवल का नहीं मिल सकता। सो सॉरी फ्रेंड्स, बाहर से बार बार नॉइज़ आ जाता है जिसकी वजह से थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो जाती है। ऐसा भी लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोगों के पर्सन ना आपको सेक्सुअली बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको स्टॉक कर रहे हैं। आपके साथ वेडिंग, वेडिंग और रीयूनियन को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस है ये पर्सन। बाय हार्ट इन्हें लगने लगा है कि जल्दी से आप दोनों के बीच में रोमांटिक साइकिल शुरू हो जाना चाहिए। अगर आप लोग एक चाइल्ड के साथ सेपरेटेड हो या डाइवोर्सी हो तो आपके पर्सन आपको और आपके चाइल्ड को दोनों को एक्सेप्ट करके रीयूनाइट होना चाहते हैं। सिक्स ऑफ वैंड्स की भी एनर्जीज हैं। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन का मन करता है कि वो आपके साथ जल्दी से कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग प्लान करें और दूर जाकर you know बहुत अच्छा रोमांटिक सा टाइम स्पेंड करें।
मतलब बीचेस की वाइब्रेशंस आ रही हैं कि बीचेस हो, नेचुरल एयर हो, सनलाइट हो एंड बहुत you know अच्छे अच्छे कपड़े पहने हो एंड आप दोनों एक दूसरे के साथ एज ए कपल बहुत एंजॉय करें। तो आपके पर्सन इस टाइम इस कनेक्शन को लेके काफ़ी प्रेयर्स और मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं, आपको एट एनी कॉस्ट पाना चाहते हैं एंड बिल्कुल नहीं चाहते कि आप उनसे हमेशा हमेशा के लिए अलग हो जाओ। अगर आप उनसे नाराज़ हो तो आपके पर्सन आपको मनाना भी चाहते हैं। हो सकता है वो बहुत प्यारी प्यारी बातें करें, बड़ी रोमांटिक सी बातें करें और थोड़ा सा फ्लर्टी भी हो सकता है आप लोगों को लगे, बट येस ये आपको बिना मनाए तो चैन नहीं लेंगे। तो आपके पर्सन का मानना ये है कि आप बेशक ज़िद्दी हो बट आप दिल से बहुत अच्छे हो। बाहर से जितने ही टफ दिखते हो आप, अंदर से उतने ही सॉफ्ट हो एंड नाराज़ तो आप हुए हो बट बहुत जल्दी मान भी जाओगे, बस इनके अप्रोच करने की देर है। अगर फ्रेंड्स मैं नंबर और डेट्स की बात करूँ यहाँ पर तो one nineteen twenty eight ten काफ़ी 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 ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Four twenty two thirteen and thirty one, two eleven twenty nine and twenty, six fifteen twenty four. ये नंबर, ये डेट्स आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों के लिए या फिर आपके पर्सन के लिए या फिर आप दोनों के रिश्ते के लिए हो सकती हैं काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। आप में से कई लोगों को मिररिंग नंबर्स दिख रहे होंगे, just like forty one fourteen, thirty one thirteen, twelve twenty one, ninety six sixty nine. ऐसे चांसेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। यूनिवर्स आपके साथ हैं, आपको ब्लेस कर रहे हैं एंड आपको बताना चाहती हैं एंजल्स कि आपके पर्सन आपको मिरर कर रहे हैं। तो ऐसे में जितना हो सके इस कनेक्शन को लेकर आप अच्छा ही सोचें, सो that अच्छा ही मैनिफेस्ट हो और अच्छा ही आपकी तरफ आए। अगर फ्रेंड्स मैं यहाँ पर बात करूँ जोडियक्स की, तो यहाँ पर Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Pisces, Scorpio काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट एनर्जीज हैं। अब हम लोग फ्रेंड्स चेक कर रहे हैं कि आपके पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या होगा, कब तक होगा एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या guidance है। तो इनका नेक्स्ट मूव होगा friends seven of swords, two of wands. ऐसा लग रहा है कि ये आपको अप्रोच करने की कोशिश करेंगे, ये आपको छुप छुप कर देख सकते हैं, ये आपके साथ बिताए गए मोमेंट्स को काफ़ी मिस कर सकते हैं।
ये इस टॉपिक पर भी सोचेंगे कि जब भी ये आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, ये आगे बढ़ नहीं पाते या इनका किसी काम में मन नहीं लगता। क्यों नहीं लगता? बिकॉज़ ये आपसे बहुत प्यार करते हैं। तो ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन जो भी आपके रिश्ते में है उसको पीछे छोड़कर अब आपके पर्सन आपको अप्रोच करने वाले हैं। कब तक? Within seven to fourteen days. Yes, जब भी आप ये रीडिंग देख, देख रहे हैं, within next seven to fourteen days ये पर्सन आपकी तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। अब ये कदम अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग रहेगा, बट येस इनका नेक्स्ट कदम आपकी तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। थर्ड पार्टी रखी साइड में, थर्ड पार्टी सिचुएशन जाए भाड़ में, ये पर्सन आपके लिए एक्शन लेने वाले हैं। लिब्रा एंड एक्वेरियस की एनर्जीज भी कुछ लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकती हैं। Seven sixteen and twenty five number या डेट्स भी इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं। अब हम चेक कर रहे हैं आप लोगों के लिए क्या guidance है। आप लोग जिस तरह से अपने करियर पर फोकस कर रहे हैं और अपनी हेल्थ का ध्यान रख रहे हैं, आपको इन्हीं चीज़ों पर ध्यान देना है। आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, बिल्कुल जगल नहीं करना। जो आपके लिए इजी है, कंफर्टेबल है, उसी जोन को एक्सेप्ट करें। Thank you so much for watching friends. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. For more clarity friends, you can book your personal paid readings too, जिसकी डिटेल सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है।